आप देख रहे हैं Aaj Tak, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। बीजेपी के वरिष्ठ नेता Murli Manohar Joshi ने पीएम नरेंद्र मोदी और मोदी सरकार की जमकर तारीफ की है। Aaj Tak से एक्सक्लूसिव बातचीत में Murli Manohar Joshi ने मोदी की तारीफ करते हुए ये कहा कि लोगों के दिलों में सरकार के प्रति इज्जत बढ़ी है और दो साल में सरकार ने बढ़िया काम किया है।
सरकार की दो साल की उपलब्धियों पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बीजेपी के senior leader doctor Murli Manohar Joshi ji. Doctor Joshi, BJP के दो साल हुए सरकार सेलिब्रेशन मना रही है, आप किस ढंग से देखते हैं कि जिस ढंग से सेलिब्रेशन मनाया जा रहा है बीजेपी की ओर से, सरकार की ओर से, क्या वाकई में उपलब्धियां हैं या कहीं कमियां भी रही हैं?
देखिए, ऐसा है कि दो वर्ष का समय जो मिला है अभी जिसकी चर्चा हो रही है, पहले उसकी तह में जाइए। इस सरकार को एक निहायत भ्रष्ट सरकार से मुक्ति मिलने के बाद अवसर मिला था। तो सरकार के बारे में लोगों का ख्याल था कि इसमें भ्रष्टाचार होता है, ये भ्रष्ट लोग होते हैं, उसको हटाना है। और उस भ्रष्टाचार की वजह से जो देश में आर्थिक कमजोरी आ गई थी, लाखों करोड़ रुपए तो घोटालों में गए, और उसके बाद ये बैंक्स का एनपीए, अर्थव्यवस्था बिल्कुल गिरी हुई हालत में। तो दो साल तो उस कूड़ा करकट को साफ करने में लगे, बुनियाद बनाने में लगे। आखिर जब आप कोई भवन बनाते हैं तो पहले शुरू में पुराना भवन गिराते हैं और कूड़ा करकट साफ करते हैं। तो ये पुरानी जितनी भी इस तरह की व्यवस्था में कूड़ा करकट घुसा हुआ था या गंदगी घुसी हुई थी, वो हटाई गई।
मतलब संतुष्ट हैं पूरी तरीके से सरकार के कामकाज से?
मैं आपको बता रहा हूँ कि ये हटाई गई। अब इसको के बाद इसमें सवाल उठेगा कि सरकार भवन कैसा बनाती है, देश को कैसा बनाती है। तब ये सवाल उठेंगे कि भाई आपने ये कहा था, ये हुआ, ये हुआ। अभी तो आप देखिए कि अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाए हैं। पहली बार ये हो रहा है कि इन्वेस्टर्स आ रहे हैं और अब जो आखिरी आंकड़े आए हैं उसमें सात दशमलव नौ प्रतिशत की रफ्तार से हुआ। तो पहला काम मैं ये समझता हूँ इन दो सालों में जो ज़रूरी था, फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की कुछ बुनियाद रखी गई, सड़कें भी बनी हैं, टेलीकम्युनिकेशन भी देश में आगे बढ़ा है।
कमी भी आपको लगती है कि उसको किया जाना चाहिए था?
और हर चीज़ को और बेहतर तो करना ही होता। दुनिया में कोई चीज़ परफेक्ट नहीं है। कोई ये कहे कि मैंने बिल्कुल परफेक्ट काम कर लिया, मैं नहीं मानता इसको। इसमें हमेशा गुंजाइश रहती है सुधार की, और अगर सुधार की गुंजाइश नहीं होगी तो सरकार बेकार है, फिर तो ब्यूरोक्रेट काम करते रहेंगे। तो सरकारों में सरकार के सामने नए नए प्रस्ताव आते हैं, उन पर विचार होता है, प्रगति की दौड़ में देश को आगे ले जाना होता है, तो इसलिए हर समय कुछ न कुछ सुधार करना पड़ता है। ऐसा नहीं कहा जा सकता कि हम यहाँ सुधार खत्म हो गया।
क्या सुधार की आपको लगता है जरूरत है सरकार में? आप
हर चीज़ में कोई ऐसा नहीं जिसको आप ये कहें कि ये अंतिम आ गया, लास्ट आ गया, फिर ऐसा नहीं है कि अब आप पहुंच गए कैलाश के शिखर पर, अब आगे नहीं जाना है, ऐसा थोड़ी होता है।
सरकार की पांच बड़ी उपलब्धियां आपको लगता है जिसकी वजह से दूसरी कांग्रेस सरकार से अलग है?
देखिए, पहली बात तो ये कि सरकार पर कोई भ्रष्टाचार का धब्बा नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है। इसी सरकार पर जो आर्थिक दृष्टि से बहुत प्रगति करना चाहती है, सब तरह से आगे बढ़ाना चाहती है, वो भ्रष्टाचार से मुक्त सरकार है। पहली बात तो मैं ये मानूंगा इस।